Hello everyone, Shivshakti channel में आप सभी का स्वागत है। ये अर्जेंट चैनलिंग है और divine feminine and divine masculine की current Energy इसमें मैं बताऊंगी। और जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं कंटिन्यू आपको चैनलिंग दे रही हूँ जो भी डाउनलोड्स हो रहे हैं, क्योंकि आपका जो नाइन नाइन पोर्टल आ रहा है बहुत बड़ा चेंज लेकर आ रहा है twin flame relationship में। और जो चैनलिंग हुई है बहुत इम्पॉर्टेंट है। एक्चुअली एक सॉन्ग भी मुझे चैनल हुआ है, जस्ट अभी अभी ये चैनलिंग हुई है और मैं इसको बिल्कुल रीड कर रही थी कि ये क्या मैसेज मिल रहा है आपके Divine masculine की तरफ से, क्या आपके डीएम की हायर सेल्फ बोल रही है। देखिए, इस टाइम जो ये नाइन नाइन का पोर्टल है, एंडिंग का भी है और न्यू बिगनिंग का भी है। कुछ आपकी लाइफ से परमानेंटली जाएगा, कुछ आपकी लाइफ में आएगा। सारी ओल्ड एनर्जीज यहाँ से रिलीज़ होंगी, न्यू एनर्जीज आपकी लाइफ में एंटर होंगी, ठीक है। कुछ कार्मिक बॉन्ड आपके यहाँ पे ब्रेक होंगे, ठीक है। आपका कोई भी ऐसी विश जो आप बहुत टाइम से चाह रहे थे कि मैनिफेस्ट हो, या किसी पर्सन से आप बहुत ज़्यादा परेशान थे कि ये लाइफ से चला जाए, आपने बहुत एफर्ट डाले, ठीक है, तो वो चीज़ें अब आपकी होती हुई नज़र आएंगी। क्योंकि ये डीएफ के लिए एट एट पोर्टल बहुत ज़्यादा हैवी रहा है, बहुत ज़्यादा ट्रिगर्स मिले हैं फैमिली में, पेरेंट्स से हो सकता है, भाई से हो सकता है, डीएम से हो सकता है या रिलेट रिलेटिव से हो सकता है, जिसकी वजह से डीएफ बहुत ज़्यादा लो हो गई थी, ट्रेन में चली गई थी। बट डीएफ जो अब है अपनी पावर में आ रही है, ठीक है। जो एनर्जीज़ आपने इधर उधर दी थी, ठीक है, और जो निगेटिव एनर्जी रिसीव की थी, वो सारी अब यहाँ पर फिर से रिलीज़ हो रही हैं और आप फिर से अपनी पावर में आ रहे हो, ठीक है। आपने जो भी एनर्जीज़ दूसरों को सेंड की, वही एनर्जीज़ आपने रिसीव भी की, ठीक है। बट आपने खुद को डिस्कनेक्ट किया, ठीक है, कोट कट की और अपने आप पर फोकस किया, ठीक है, हीलिंग की। Then जो भी आपके अंदर एनर्जीज़ थी आपने उस पर वर्क किया और आप फिर से अपनी पावर में आ रहे हो। और इस टाइम डीएफ बहुत ज़्यादा फियरलेस, कॉन्फिडेंट, एक्शन के एनर्जी में एकदम, ये मैं ये बोलूँ कि आपकी मैस्कुलाइन एनर्जी अब कहीं ना कहीं बैलेंस्ड है। अब आप अपनी लाइफ के मालिक खुद बन चुके हो, जो अभी आपने किसी और को बना रखा था। मे बी आपने अपने डीएम को अपनी लाइफ का मालिक बना रखा था, ठीक है। जैसे एक गाड़ी है आपके घर में और वो है आपकी, बट आपने ड्राइवर रख रखा है, या हो सकता है आपकी फैमिली में ही कोई है, ठीक है, वो आपकी ही गाड़ी है पर चला कोई और रहा है, आपका मन कहीं और जाने का है बट वो परमिशन नहीं दे रहे हैं, या आप इस बात से बहुत ज़्यादा इरिटेट हैं कि मैं कहीं और घूमना चाहती हूँ बट मेरे फैमिली वाले कहीं और लेकर जाते हैं, मैं कुछ करना चाहती हूँ बट मेरे फैमिली वाले कुछ और कराना चाहते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें अब डीएफ के अंदर नहीं है। तो अब अपनी ज़िंदगी की जो मालकिन हैं वो डीएफ खुद बन चुकी हैं, ठीक है। किसी और को जगह नहीं दी है कि आपकी लाइफ को अब कोई और चलाए, आप उनके इशारों पर नाचो, ठीक है। तो ये चीज़ें अब डीएफ के साथ हो रही है। डीएफ इस टाइम इसी एनर्जी में है और इसका असर पावरफुल आपके डीएम पर पड़ रहा है। यहाँ पे बहुत सी डीएफ ने ये डिसीज़न ले लिया है कि अब मुझे डीएम के साथ नहीं रहना है, डीएम के पास नहीं जाना है, बिल्कुल मूव ऑन कर चुकी है, डिटैचमेंट की एनर्जी में है, ठीक है। कोई क्रेविंग नहीं है, कोई अटैचमेंट नहीं है, कोई सेक्सुअल सेक्सुअल एनर्जीज भी अब डीएम की तरफ नहीं जा रही है डीएफ की। तो डीएम अब बहुत ज़्यादा एक लो एनर्जी में आ रहे हैं, ड्रेन हो रहे हैं, फियरलेस की एनर्जी में। आपको खोने का डर अब आ चुका है उनके अंदर, ठीक है। ये कलेक्टिव में डीएफ में जिसके लिए मैसेज होगा वहाँ तक ज़रूर पहुँच जाएगा। मुझे नहीं पता है ये किसके लिए है, क्योंकि जस्ट अभी ये चैनलिंग हुई है और ये सारे डाउनलोड्स हुए हैं जो मैंने मैसेज रीड किए हैं आपके डीएम के कलेक्टिव में। तो जो मैसेज भी मिला है, जो Channel Song हुआ है, जस्ट उसके बाद ही मुझे चैनलिंग होने लगी थी, उसको सुनिएगा आप कि आपके डीएम आपसे क्या कहना चाह रहे हैं, ठीक है। आपने मूव ऑन कर लिया है, आप किसी और रिलेशनशिप में जाना चाह रहे हैं, या आपने शादी का डिसीज़न ले लिया है, या पेरेंट्स ने बोला है शादी करने के लिए, अभी तक आप वेट कर रहे थे डीएम का, बट डीएम ने कहीं और मैरिज कर ली, या डीएम ने ही बोल दिया मुझे नहीं रहना है आपके साथ, तो आप भी अब पीछे नहीं भाग रहे हो। जो आपको नहीं चुन रहा है तो आप भी उसको अब नहीं चुन रहे हो, ठीक है। आप अपनी लाइफ में खुश हो तो मैं भी अपनी लाइफ में खुश हूँ, ऐसा कुछ डीएफ कर रही हैं अपनी लाइफ में। और जैसे ही डीएफ ने ये कॉन्फिडेंट के साथ डिसीज़न लिया है, डीएम बिल्कुल हिल चुके हैं। डीएम की सोल बुरी तरीके से हिल चुकी है, क्योंकि थ्री डी में तो वो आपको कुछ और ही दिखाते हैं, आपका तो सोल कनेक्शन है। जब एनर्जीज नहीं जाती है, डीएफ कहीं और फोकस करती है, तो डीएम के साथ बहुत ही एक बुरा वाला सोल शॉक मिलता है। उधर कार्मिक भी परेशान करती है और डीएफ तो बिल्कुल सपोर्ट करती ही नहीं है। तो ये डीएम बोल रहे हैं कि आप छोड़कर उनको बिल्कुल मत जाओ, या आप जाओगे तो बहुत बुरा हो जाएगा, या मैं आप पछताओगे आगे जाकर। क्या पता आपको अभी ये लग रहा है कि रिलेशनशिप बहुत अच्छा है, ये बात मैं डीएफ के लिए बोल रही हूँ कि ये सोलमेट है, बट वो आगे जाकर आपका सोलमेट भी हो बट आप उसमें खुश ना हो, ठीक है। आप मैरिज भी कर लो उसके बाद आप पछताओ, या आप एक बॉयफ्रेंड बना रहे हो या सिर्फ इंजॉय करने के लिए कोई पार्टनर चुन रहे हो, बट कुछ दिन बाद या कुछ महीने बाद आप फिर रिग्रेट करोगे कि यार मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो इसीलिए ये अर्जेंट चैनलिंग है डीएफ के लिए कि आपने मूव ऑन कर लिया है, बहुत अच्छी बात है, आप खुद पर फोकस हो, बहुत अच्छी बात है, आप आपके करियर में ग्रोथ कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है।
आपकी लाइफ में अबंडेंस आ रही है, अब आप कोडिपेंडेंसी से बाहर आ गए हो, डीएम की नीड बिल्कुल भी नहीं रह गई है, ये बहुत पॉजिटिव साइन है आपके लिए। बट जो अभी की चैनलिंग है ना करंट नाइन नाइन पोर्टल की, यहाँ पर हो सकता है आप किसी भी रिलेशनशिप में जाओ, बाद में आपको रिग्रेट होना ही होना है। तो बहुत सोच समझ कर स्टेप लीजिएगा डीएफ, चाहे वो मैरिज का हो, चाहे किसी आ, ऐसे रिलेशनशिप में जा रहे हो जहाँ भी आपको लग रहा है बहुत ज़्यादा पीसफुल है, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, क्योंकि मैनिपुलेटिव एनर्जीज आपके सामने आ सकती है, ये आपके लिए टेस्ट हो सकता है डीएफ, ठीक है। एनर्जीज आपकी काफ़ी हाई है, आप हाई वाइब्रेशन में भी हो, पर जो डिसीज़न है इस टाइम थोड़ा सा आपके लिए डिस्टर्बेंस क्रिएट कर सकता है। जैसे डीएम भी चले जाते हैं, बाद में उनको सच्चाई सामने आती है, फिर रिग्रेट होता है, पछताते हैं। तो आप डीएम एनर्जी में तो हो, बट डीएम एनर्जी में रह के कहीं ऐसा ना हो आप ऐसे पार्टनर को चुन लो जिसकी वजह से आप आगे जाकर थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाओ या परेशान हो जाओ। तो यहाँ पर आप जो भी डिसीज़न ले रही हैं सोच समझ कर लें। और एक बात ये भी है कि जब आपको डीएम की क्रेविंग नहीं रह गई है या ये डिज़ायर नहीं रह गई है शादी की, तो आपको किसी और के लिए भी ये डिज़ायर नहीं आनी चाहिए, ठीक है। अगर पेरेंट्स भी आपको कह रहे हैं कि आप करिए, तो आप उनसे ऐसे बात कीजिए कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे, ठीक है। तो थोड़ा अपने आप को टाइम दें और, क्योंकि यहाँ पे चीज़ें ठीक होंगी, आपका रियूनियन हंड्रेड परसेंट होगा। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज हो सकता है डीएफ आपके लिए, क्योंकि आप डीएम एनर्जी में आ चुके हो और फुल्ली डीएम एनर्जी आपकी बैलेंस्ड है, बट ओवर एक्टिव भी लग रही है मुझे। कि आपने कोई गुस्से में डिसीज़न ले लिया, या डीएम को थर्ड पार्टी में देख के आपका दिमाग ख़राब हो गया, या डीएम की आपने मैरिज का मैरिज सुन ली कि वो तो मैरिज कर रहा है, अब मुझे आ, किसी और रिलेशनशिप में जाना है, इसके पास जाना ही नहीं है। तो ये सारे गुस्से वाले डिसीज़न हैं आपके, ठीक है। तो इन चीज़ों पर आपको फोकस करना है, स्पेशली डीएफ के लिए ही ये एनर्जी है और आपके डीएम का मैसेज जो है डीएफ के लिए, ठीक है। आपके डीएम की जो हायर सेल्फ बोल रही है, जो मुझे कलेक्टिव में अभी एनर्जी पिक हुई है, वो आप सॉन्ग सुनिएगा, आपको क्लियर पता चल जाएगा कि आपके डीएम आपको क्या कह रहे हैं। ये बिल्कुल सच हो सकता है कि वो मैरिज कर रहे हैं या थर्ड पार्टी से मैरिज कर चुके हैं या कार्मिक रिलेशनशिप में हैं, वो अपना चैप्टर क्लोज करके आपके पास आएंगे ही आएंगे। बट ऐसा पता चला कि वो क्लोज क्लोज कर रहे हैं अपना चैप्टर और आप नया चैप्टर स्टार्ट कर लो, फिर से इम्बैलेंस आ जाएगा कि वो तो निकल आए हैं और आप चले गए जल्दी में। फिर आपको ये पछतावा हो सकता है कि मैंने ये जल्दबाजी में आ, बहुत गलत डिसीज़न ले लिया था, क्योंकि डिसीज़न की एनर्जी डीएम की ही होती है, मैस्कुलाइन एनर्जी को शो करती है डिसीज़न एनर्जी, ठीक है। आपके लोअर चक्रास में सोलर प्लेक्सस चक्रा जो है वो डिसीज़न को शो करता है।
ठीक है। तो ओवर एक्टिव अगर लग रहा है आपको, या आपका कुछ लड़ाई झगड़ा हुआ है, या कोई भी बात ऐसी आपको हर्ट कर गई, तो आप इस पे वर्क कर लें, इसको लिख लिख कर रिलीज़ कर लें, थोड़ा सा टाइम दें अपने आप को, स्पेस दें, ठीक है। तो ये एनर्जी है इस टाइम डीएम और डीएफ की। और जो मुझे सॉन्ग चैनल हुआ है उसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप लोग सुनिएगा। और हाँ, एक बात और कहनी है, प्लीज़ आप लोग सेशन के लिए डायरेक्ट कॉल ना करें, व्हाट्सअप कीजिए मुझे, क्योंकि मैं हर समय फ्री नहीं रहती हूँ और आप लोग कॉल करके बार बार डिस्टर्ब करते हैं, तो ये ठीक नहीं है, ठीक है। तो बहुत कॉल आती हैं, कॉल ना करके आप मैसेज छोड़िए, ठीक है। आपको टाइम दिया जाएगा तब आप बात करें मुझसे। तो आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलूँगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।